हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस video में मैं आपसे बात करूंगा dry cleaning सर्विस के लिए मार्केटिंग प्लान और Facebook Ads आप कैसे रन कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मैं कंप्लीट चीज़ें बताने वाला हूं इस video के अंदर। ये जो video है ये 8 से 10 मिनट की होने वाली है और इसके अंदर मैं आपसे डिस्कस करूंगा जो मार्केटिंग का प्लान है वो हम कैसे बनाएंगे, क्या होना चाहिए, उसके बाद में गूगल my business क्या होता है, कैसे आपको चीज़ें सेटअप करनी है और ये क्यों ज़रूरी है। उसके बाद में हमारा आता है Facebook Ads, dry cleaning या फिर laundry business के लिए जो Facebook Ads हैं वो आप कैसे रन कर सकते हैं। और लास्ट के अंदर हम बात करेंगे कंटेंट प्लानिंग की, क्योंकि कंटेंट प्लानिंग बहुत ही ज़रूरी है, रेगुलरली अपडेट होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप रेगुलरली अपने बिजनेस को अपडेट नहीं करते हैं तो लोग भूल जाते हैं, याद नहीं रहता है, क्योंकि डेली मार्केट के अंदर अपडेट आते रहते हैं, नए बिजनेस ओपन होते रहते हैं। मार्केटिंग जो है वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, आपको लगातार मार्केट में बने रहना पड़ेगा तभी आपकी मार्केटिंग होगी। तो चलिए बिना देरी के इस video को स्टार्ट करते हैं। आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, लास्ट तक देखना है ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आप स्किप ना करो और सभी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के, बिना देरी के video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मार्केटिंग प्लान के बारे में। जो मार्केटिंग प्लान है वो क्या होना चाहिए। अब यहाँ पर जो मार्केटिंग प्लान है वो दो तरीके से हमारा हो सकता है। सबसे पहला है एक तो फ्री मार्केटिंग प्लान और दूसरा है हमारा paid marketing plan. तो जो पेड के अंदर है उसके अंदर हमारा Facebook Ads और इंस्टाग्राम एड्स आ जाती हैं, और जो फ्री वाला हमारा प्लान है उसके अंदर हमारा जो गूगल my business है वो आ जाता है। अब यहाँ पर हम समझने की कोशिश करते हैं, जब भी मान लीजिए किसी को भी अगर dry cleaning सर्विस की रिक्वायरमेंट होती है तो वो क्या करेगा, हो सकता है वो डायरेक्ट dry cleaning सर्विस अपने आसपास में जाके सर्च करेगा, जो भी दुकान उसको आसपास में मिलेंगी वहाँ पर देखेगा, या फिर वो गूगल के अंदर सर्च करेगा कि dry cleaning services near me या फिर dry cleaning सर्विसेज। और जैसे ही वो गूगल के अंदर सर्च करेगा तो उसके सामने कुछ ऐसा अपीयरेंस आएगा। सबसे ऊपर यहाँ पर हमारे पास ने मैप की जो लिस्टिंग है, इनको हम बोलते हैं Google my business map listing, ये आएंगी हमारे सामने। और यहाँ पर वो उसको नंबर या फिर फ़ोन नंबर या फिर वेबसाइट है, डायरेक्शन है, एड्रेस है, वो यहाँ पर उसको मिल जाएगा और वो यहाँ से देखकर चला जाएगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि हो सक उसने ऑलरेडी आपकी जो शॉप है उसका नाम फेसबुक के ऊपर या फिर कहीं और पहले सुना हो और वो डायरेक्ट आपके शॉप को यहाँ पर सर्च करे, तो उसको बोलते हैं ब्रांडिंग, जो कि Facebook Ads के अंदर आएगी। तो यहाँ पर अब सबसे पहले निकल के आता है जो लोकल बिजनेस के अंदर हमारे पास लीड आएंगी वो आती हैं गूगल my business, यानी कि जो यहाँ पर लोकल लिस्टिंग है, मैप की लिस्टिंग है, वहाँ से हमारे पास लीड आएंगी। तो ये सबसे ज़रूरी है। तो ये हम दूसरे पॉइंट के अंदर करेंगे, क्योंकि जो laundry business है वो एक लोकल बिजनेस है और ज़्यादातर जो, जो भी एरियाज़ हैं वहाँ पर कोई भी अगर मान लीजिए आपका बिजनेस है तो आप 5 या 10 किलोमीटर के एरिया के अंदर ही जो सर्विस है वो आप प्रोवाइड करवाएंगे। तो यहाँ पर हम गूगल my business के ऊपर आते हैं। तो गूगल my business क्यों ज़रूरी है? सबसे पहले ये आपको लोकल एरियाज़ के अंदर लीड और कॉल जनरेट करके देगा, लोकल प्रमोशन के लिए बहुत ज़रूरी है। और गूगल के अंदर आपकी रैंकिंग आएगी। मान लीजिए आप जिस भी एरिया के अंदर हैं, यानी कि यहाँ पर एड्रेस डलता है, जो भी एड्रेस आपने अपनी लिस्टिंग के अंदर डाल रखा है तो उसके आसपास अगर कोई सर्च करता है तो काफ़ी चांसेस हैं कि आपकी जो गूगल की लिस्टिंग है वो ऊपर आएगी। गूगल को, गूगल की जो लिस्टिंग है इसको ऊपर लाने के भी अलग अलग तरीके होते हैं, जैसे कि पोस्ट करना होता है या फिर रिव्यूज़ हैं। इसके अलावा जो हमारी बिजनेस की कैटेगरी है वो प्रॉपर होनी चाहिए, जो नेम है वो हमारा प्रॉपर होना चाहिए। ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। दूसरा, गूगल माई बिजनेस की जो लिस्टिंग है वो हम कैसे बनाते हैं और कैसे आपको सेटअप करनी है अपने ड्राई क्लीनिंग या फिर laundry business के लिए, वो मैं किसी और वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आपको स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जो सेटअप है गूगल माई बिजनेस का वो कैसे करना है। या फिर हो सकता है ऑलरेडी ये काफ़ी आसान है, अगर मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊं तो आपको डायरेक्ट सर्च करना है गूगल माई बिजनेस यहाँ पर, और जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करते हैं तो आपके सामने एक सबसे ऊपर एक वेबसाइट आ जाती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको इसके ऊपर जाना है और आप डायरेक्ट इसके ऊपर जाएंगे तो आपको साइन इन करना है और आप यहाँ पर डायरेक्ट अपना जो क्रिएट करना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप नए अकाउंट से लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा प्रोसेस आएगा और यहाँ पर आपको जो अपना बिजनेस है वो यहाँ पर ऐड करना है। अगर ऑलरेडी आपका बिजनेस है यहाँ पर तो आप यहाँ पर उसको सर्च कर सकते हैं और अपने बिजनेस का एक्सेस ले सकते हैं। तो उसके बाद में ये तो हमने देखा जो गूगल माई बिजनेस है वो क्यों ज़रूरी है और आपको ऐड करना चाहिए। उसके बाद में हम आते हैं Facebook ads for dry cleaning and laundry business. जो Facebook Ads हैं वो भी आपके बिजनेस के लिए ज़रूरी हैं। फेसबुक जो एक लॉन्ड्री या फिर ड्राई क्लीनिंग का बिजनेस है लोकल एरिया के अंदर होगा, तो आप क्या कर सकते हैं कि जो Facebook Ads हैं वो आप रन कर सकते हैं। अब यहाँ पर Facebook Ads रन करने के लिए आपको क्या करना है कि फेसबुक के अंदर आपको आना है। अगर आपको नहीं पता Facebook Ads क्या होती हैं, कैसे रन करती हैं, तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो, एक जो प्लेलिस्ट है वो बना रखी है। अगर आप बिल्कुल नए हैं तो आप ये प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट कीजिए, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें अगर मैं इस वीडियो के अंदर बताने लगा तो ये वीडियो एक घंटे से भी ज़्यादा की हो जाएगी और इतनी बड़ी वीडियो देखना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो आप क्या कीजिए, जो प्लेलिस्ट है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। इसके अंदर जो भी वीडियो आपको देखनी है, जैसे कि लीड जनरेशन की जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, आपको कैसे क्रिएट करना है वो आप देख सकते हैं। उसके बाद में कंप्यूटर की एड्स हैं वो आपको कैसे चेक करनी है, जो लीड डाउनलोड कैसे करनी है, एड कॉपी आप कैसे लिखते हैं, रिटारगेटिंग कैसे करनी है, पैसे कैसे ऐड करने हैं, और जो इमेज और ऐड का जो साइज़ है, वीडियो का साइज़ है वो हमारा क्या होना चाहिए, ये सभी चीज़ें डिज़ाइन कैसे करनी है वो भी मैंने बताया है, और वीडियो एड्स आप कैसे रन कर सकते हैं वो भी मैंने इस वीडियो के, इस जो वीडियो है इसके अंदर बताया है। ये प्लेलिस्ट आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा आप दू, दूसरी प्लेलिस्ट है जो बिल्कुल स्टार्टिंग से लेकर एक नए बिगिनर के लिए बनाई गई है और एडवांस लेवल तक आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो एडवांस लेवल की टारगेटिंग है वो हम कैसे कर सकते हैं। और इसके अलावा ब्रांड अवेयरनेस बूस्ट की जो बूस्ट पोस्ट आप कैसे कर सकते हैं, ब्रांड अवेयरनेस कैसे करेंगे, रीच एड्स कैसे रन कर सकते हैं, कैंपेन के ऑब्जेक्टिव हैं वो क्या होते हैं, उनका क्या मतलब होता है, ये सभी चीज़ें आप इस प्लेलिस्ट के अंदर जाकर देख सकते हैं। तो अब हम अपने फेसबुक डैशबोर्ड के अंदर आते हैं और देखते हैं कि हमें कैसे एड रन करनी है। अब हम आते हैं अपने फेसबुक का जो एड्स मैनेजर है उसके अंदर हमें आना है और क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। ये जो हमारा एड एड्स मैनेजर है यहाँ पर आपको आना है। क्रिएट के ऊपर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने जो ऑब्जेक्टिव हुआ जाता है, ऑब्जेक्टिव मैं आपको क्विक में बताऊं तो जो हमारे कैंपेन का गोल है वो होता है। अब क्लीनिंग सर्विस या फिर जो लॉन्ड्री सर्विस है इसके लिए अगर मैं बात करूँ तो आप चार तरह के कैंपेन है वो आप रन कर सकते हैं, जैसे कि ब्रांड ब्रांड अवेयरनेस, रीच है, वीडियो व्यूज़ है और लीड जनरेशन और मैसेज, यानी कि जो पांच तरह के कैंपेन है वो आप रन कर सकते हैं। स्टार्टिंग के अंदर आपको क्या करना है कि मान लीजिए अगर आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ज़्यादा आपको नहीं पता है कैसे क्या होगा, तो आप स्टार्टिंग कर सकते हैं ब्रांड अवेयरनेस से या फिर रीच से, जो भी। जैसे कि मान लीजिए मैं स्टार्टिंग के अंदर ब्रांड अवेयरनेस से स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद में हमें ब्रांड अवेयरनेस के ऊपर जाना है। जो कैंपेन का नेम है आप यहाँ पर डाउन एरो के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो हमारे कैंपेन के नेम है वो आप डाल सकते हैं। जो Facebook Ads का जो स्ट्रक्चर है वो होता है स्टार्टिंग के अंदर आपको कैंपेन बनाना, तो उसके बाद में आपको एड सेट और उसके बाद में हमें ऐड बनाना होता है। इन सभी की जो सेटिंग्स हैं वो अलग अलग होती हैं। एड सेट लेवल के ऊपर कुछ अलग सेटिंग होती है, ऐड के अंदर कुछ अलग सेटिंग होती है। तो यहाँ पर जो नेम है वो हम बाद में भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में हमें कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम कंटिन्यू करते हैं जो फेसबुक के जो कैंपेन लेवल की सेटिंग्स हैं वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर जो सेटिंग्स हैं उनको एज it is रहने दूंगा और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है आपको। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो अपने एड सेट का नेम है आप बजट यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं पाँच सौ रुपये या फिर दो सौ रुपये से ही हम स्टार्टिंग कर सकते हैं। और आप यहाँ पर जो एस्टिमेट है वो देख सकते हैं कि इतने लोगों तक हमारी जो पोस्ट है वो पाँच सौ रुपये के अंदर जाएगी डेली। आप यहाँ पर जो एस्टिमेट है वो देख सकते हैं कि डेली रिजल्ट है ये। उसके बाद में हमें क्या करना है कि जो ऑडियंस है हमारी वो यहाँ पर हमें क्रिएट करनी है। जो एज सबसे ऊपर आता है हमारा लोकेशन, जो भी आपका एरिया है, जैसे कि मान लीजिए आप दिल्ली एरिया के अंदर, अगर मान लीजिए हम दिल्ली एरिया के अंदर कहीं भी सर्व करते हैं, जो भी हमारा एरिया है आप यहाँ पर पिन पॉइंट लेके आ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं दिल्ली एरिया को जूम करता हूँ, हम जूम करते जाते हैं और जो हमारा एरिया है, जैसे कि ये हम एयरपोर्ट को ही लगा लेते हैं या फिर जैसे कि जो ये द्वारका का एरिया है हम इसको लगा लेते हैं। यहाँ पर आपको जो सेंटर जो ड्रॉप पिन का है यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखो ये रहा ड्रॉप पिन, इसको आपको क्लिक करना है और जहाँ पर भी आप ड्रॉप पिन करेंगे वहाँ पर जैसे और जूम भी कर सकते हैं आप इसको, जितना भी आप जूम करना है आपको, जो भी आपका गली है फिर जो शॉप है एग्जैक्ट आप वहाँ पर इसको पिन कर सकते हैं। जैसे हमने पिन किया तो जो ये एरिया है ये आ चुका है। अब इस एरिया को लेकर आप कितने माइल के अंदर, माइल को आप कन्वर्ट कर सकते हैं किलोमीटर के अंदर। तो यहाँ पर हम पाँच मील का जो एरिया या फिर पाँच मील ज़्यादा हो जाता है तो हम इसको कर देते हैं तीन मील का, दो मील कर देते हैं हम इसको। तो हम यहाँ पर दो मील का जो एरिया है या फिर इसको अगर आप और भी ज़्यादा सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं तो आप तीन मील कर सकते हैं। जितना भी एरिया के अंदर आप प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको नीचे आना है, जो एज है वो आपको देखना है। अब ज़्यादातर जो वर्क के ऊपर काम करते हैं वो लॉन्ड्री की सर्विस को प्रेफर करेंगे, यानी कि जो जॉब करते हैं। बाकी जो मेनली सिटीज़ के अंदर जो लोग रहते हैं वो मोस्टली जॉब करते ही मिलेंगे। तो स्टार्टिंग के अंदर आपको यहाँ पर एज, सिर्फ एज आप चूज़ कीजिए, बाईस से आप ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको मैन वुमेन दोनों को रिक्वायरमेंट पड़ेगी। डिटेल टारगेटिंग आपको दो तीन आप ऐड ट्राई कर सकते हैं। पहले जो ऐड है उसके अंदर आप एम्पटी ट्राई कीजिए, सिर्फ आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ इतना ही आपको रखना है। और जो भी आपकी प्लेसमेंट है उनको ऑटोमेटिक रहने दीजिए। नेक्स्ट के ऊपर आना है, जो मैंने ऑलरेडी वीडियोज़ के अंदर बताया है आप वो वीडियो देख सकते हैं। फिर अगर एक वीडियो के अंदर आपको सभी चीज़ें जाननी है तो आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं, Facebook ads for beginner step by step in Hindi. ये जो है तीस मिनट की वीडियो स्टार्टिंग से लेकर जो एग्जैक्ट स्टेप है वो मैंने उसके अंदर कवर किया है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर अगर मैं रिपीट करूँगा तो बार बार चीज़ें रिपीट होती रहेंगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो एक ऐड है वो आप विदाउट ऑडियंस के चलाइए, सेम ऐसे ही नेक्स्ट के ऊपर आपको आना है। और हमारी जो ऐड है वो पाँच सौ रुपये में आप देख सकते हैं पैंतीस हज़ार से लेकर एक लाख लोगों तक दिखाई जाएगी। तो इसका हम मीडियम लेके चलते हैं। अगर हम मीडियम की बात करें तो लगभग पचास हज़ार से ले से साठ हज़ार तक जो लोग हैं उनको डेली हमारी जो ऐड है वो दिखाई जाएगी। उसके बाद में आपको ऐड के ऊपर आना है। जो ऐड का प्रोसेस है वो भी सेम रहेगा, आपको ऐड का नेम डालना है, फ़ोटो वगैरह है वो आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं और जो कंप्लीट प्रोसेस है वो हमारा सेम रहेगा। तो मुझे उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी कि ऐड हमें कैसे बनाना है। अब दूसरे ऐड की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि ऐसे लोग जो dry cleaning के अंदर इंटरेस्टेड हैं आप उनको ऐड दिखा सकते हैं। जैसे कि जो dry cleaning के अंदर जो लोग इंटरेस्टेड हैं, अगर हम उसके ऊपर क्लिक करें तो जो हमारी टारगेटेड ऑडियंस थी उसके अंदर चौदह हज़ार दो सौ लोग ऐसे हैं जो उसके अंदर इंटरेस्टेड हैं dry cleaning के अंदर। अगर हम सजेशन के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हैं तो लॉन्ड्री हमारे पास आ जाता है, क्लीनिंग हमारे पास आ जाता है। तो लॉन्ड्री के अंदर कितने लोग इंटरेस्टेड हैं वो भी हमें पता लग जाएगा। ये देखिए बत्तीस हज़ार हो जाते हैं। उसके बाद में हम चले जाते हैं वॉशिंग मशीन या फिर हम क्लीनिंग के लिए चले जाते हैं, जो क्लीनिंग के अंदर इंटरेस्टेड है या फिर हाउस कीपिंग, जो हाउस कीपिंग के अंदर अगर कोई इंटरेस्टेड है तो उनको भी हम यहाँ पर टारगेट कर सकते हैं। तो ये हमारी ऑडियंस है। ऐसे आप जो दो ऑडियंस आप अलग-अलग बना सकते हैं और दोनों को आप टेस्ट कर सकते हैं कि एक बार पाँच दस दिन एक ऐड चलाइए या फिर आप एक ऐड के अंदर ही आप दो एड सेट बना सकते हैं। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसलिए अगर आप स्टार्टिंग के अंदर है तो आप सिंपल जो विदाउट ऑडियंस के आप ट्राई कीजिए। अगर आप थोड़ा बहुत आपकी नॉलेज हो चुकी है Facebook Ads की तो उसके बाद में आप क्या कीजिए, एक ही एड सेट, एक ही कैंपेन के अंदर आप दो एड सेट बना सकते हैं। एक के अंदर आप कोई ऑडियंस मत रखिए, दूसरे ऐड के अंदर आप ये जो ऑडियंस है ये आप सेलेक्ट करके रख सकते हैं, जिससे भी अच्छी आपको रीच आती है, फिर जिससे भी अच्छा आपको रिजल्ट आता है, आप उस ऐड को कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद में ये तो था हमारा Facebook Ads का। उसके बाद में आता है हमारा जो कंटेंट प्लानिंग। अब आपको क्या है, जो आपका बिजनेस है उसको आपको अपडेट रखना है। अपडेट रखने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि आपको जो पोस्टिंग है वो आपको करनी पड़ेगी। Facebook Ads के फेसबुक जो आपका आप पेज बनाएंगे उसके अंदर भी आपको पोस्ट डालने पड़ेंगे। आप गूगल माई बिजनेस के अंदर भी पोस्ट ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक या फिर इसके अलावा जो व्हाट्सएप है उसके ऊपर भी आप जा सकते हैं, इंस्टाग्राम है उसके ऊपर भी आप पोस्ट डाल सकते हैं। तो जो पोस्ट है वो हम कैसी डाल सकते हैं। अब पोस्ट का जो एग्जाम्पल लेने के लिए आप क्या करेंगे, जो ड्राई क्लीनिंग सर्विस है आप उसको गूगल के अंदर सर्च कीजिए, आपको बहुत सारे जो रिलेटेड फोटोज़ हैं वो यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह की फ़ोटोज़ हैं। अब ये जो ऐसी फ़ोटोज़ हैं ये बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो के अंदर बताया है कि ये वाली जो लीड जनरेशन की प्लेलिस्ट है इसके अंदर मैंने बताया है कि ये जो फ़ोटोज़ आप कैसे बना सकते हैं। तो एक कैनवा नाम का टूल है, आप उसके ऊपर जाइए और ईजिली आप ये इस तरह के फ़ोटोज़ हैं वो बना सकते हैं। सैम्पल के अंदर आप देखेंगे तो काफ़ी सारी जो फ़ोटोज़ हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। ये देखिए काफ़ी सारी अवेलेबल हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं। तो जो फ़ोटोज़ हैं वो हमारे आप ड्राई क्लीनिंग या फिर जो बिहाइंड द सीन है वो फ़ोटोज़ आप डाल सकते हैं। जैसे कि आपने आज सुबह क्या किया, जो कौन कौन से किस तरह के जो कपड़े हैं वो साफ़ किया आपने, या फिर किस तरह की जो सर्विस है वो आपने की है वहाँ पर, या फिर आप शॉर्ट वीडियो डाल सकते हैं। जो भी मतलब आपके काम करते हुए कि कोई भी एक शॉर्ट वीडियो है पंद्रह बीस सेकंड की वो आप डाल सकते हैं। कस्टमर के टेस्टिमोनियल है वो आप डाल सकते हैं। आप एक, एक फॉर्मेट बना सकते हैं एक टेस्टिमोनियल डालने के लिए। उसके बाद में आप प्रमोशन है या फिर ऑफर है वो आप शेयर कर सकते हैं। फेस्टिवल या फिर हॉलीडे के विशेज़ की फ़ोटोज़ हैं वो आप शेयर कर सकते हैं। आपके जो बिज़नेस के अंदर यानी कि जो क्लीनिंग बिजनेस है या फिर ड्राई क्लीनिंग है, laundry business, इसके अंदर जो पेन पॉइंट है कस्टमर के या फिर उनका सॉल्यूशन है वो आप चीज़ें दिखा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई वर्किंग वुमेन है, उसके लिए जो घर के काम करना, क्लीनिंग करना या फिर ड्राई क्लीनिंग है, कपड़े धोना, जो घर के काम है वो काफ़ी मुश्किल होंगे। तो आप वहाँ पर डाल सकते हैं कि ये जो हमारा ऑफ़र है ये वुमेन के लिए है और आपके लिए हम ये ये चीज़ें करके देंगे, तो वो चीज़ आप यहाँ पर दे सकते हैं। पोस्ट है जो सर्विसेज के बारे में, जो आपकी सर्विस क्या है, जैसे कि मैंने एक वेबसाइट निकाल के रखी है यहाँ पर, ये देखिए ये ये एक वेबसाइट है धोबी लाइट, इन्होंने वेबसाइट बना रखी है। ऐसे ही आप जो भी सर्विसेज आपकी सभी के लिए अलग-अलग फ़ोटो बना सकते हैं, वो आप पोस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो आपके रेट्स वगैरह हैं, आप इनकी वेबसाइट से आइडिया ले सकते हैं कि कैसे आपको चीज़ें आप डाल सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर इन्होंने कुछ ब्लॉग भी लिख रखे हैं, laundry business क्या होता है, कैसे काम करता है, लॉन्ड्री ड्राई क्लीनिंग के टिप्स वगैरह हैं, ये चीज़ आप शेयर कर सकते हैं अपना जो फेसबुक पेज है उसके ऊपर। इसके साथ साथ आप गूगल माई बिजनेस या फिर आप व्हाट्सअप या फिर इंस्टाग्राम के ऊपर भी आप शेयर कर सकते हैं। तो आपको रेगुलरली अपडेट रहना है। अगर मैं इस वीडियो को सम अप करूं तो जो मेन चीज़ें हैं, सबसे पहले आपको अपना गूगल माई बिजनेस है उसके ऊपर अपना प्रोफाइल बनानी है। उसके बाद में आप लोकल एरिया के अंदर अपना जो एरिया है फेसबुक पेज बनाना है और वहां पर आप एडवर्टाइजिंग कर सकते हैं। उसके बाद में आपको रेगुलरली पोस्ट करनी है। इसके अलावा आप अपनी एक वेबसाइट भी बना सकते हैं। वेबसाइट दो तरीके से बनती है, फ्री वेबसाइट भी बनती है और पेड वेबसाइट बनती है। पेड वेबसाइट का मतलब यानी कि हमें अपनी खुद की डोमेन लेनी है, जैसा कि इन्होंने धोबी लाइट नहीं किया, ऐसे डोमेन लेनी है और ऐसी वेबसाइट हमारी बन जाती है। अगर आपको नॉलेज है तो खुद बना सकते हैं या फिर आप कोई भी सर्विस ले सकते हैं। जो फ्री वेबसाइट है वो इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होती, लेकिन स्टार्टिंग के अंदर आप फ्री वेबसाइट को यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं और जैसे आपको रिजल्ट आते हैं, आपका बिजनेस ग्रो होता है, तो आप एडवांस के अंदर जो मार्केटिंग है, आपके बजट आप इंक्रीज़ कर सकते हैं फेसबुक के अंदर। तो जो फेस मार्केटिंग है वो एक रेगुलर प्रोसेस है, आपको ये लगातार करना पड़ेगा। तो मुझे उम्मीद है इस video के अंदर आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर कोई भी चीज़ें मुझसे छूट गई हैं तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए।